कोई लव शब ने इतना टाइम क्यों लगा तुझे तुझे पता है ना में यूज जा रही हूं वैसे आनद आने वाला था ना का है हेई गाईज सप्राइज कहां से पकड़ लाई इस लड़के को मस्ते यह पकका लोकल है ना अरे तु बहुत चालू है रहे चालू याने वो तुम्हारे तारीफ कर रही है वहाई आइम राहूल नमस्ते क्या करते हैं आप फिलाल तो इसके हस्बेंड होने की ड्यूटी पड़ेगा अच्छा यह बता हम दोनों में से सुन्दर कौन है तुम सुन्दर हो यह नशीलिया अरे क्या लाइन मारिया तूने शुक्रिया शुक्रिया अरे टाइम हो गया तू क्या पीएगी तुम्हारी मर्जी वोटका ओके एई नारियल पानी नहीं है जो हां कर दी वा हम जा रहें अपना काम करें वाटका दुनिया में लड़कियां आगे निकल रही हैं सोना था पर पीने में भी अपने से आगे हैं मेरा भाई ले क्या सैंपल है क्या चल बॉटल रख यहां क्या सकता है आपन करो दो के लड़के को तो कॉन समझाए कोई बात नहीं लाइट लो मैंने लिया था पर वही जादा चड़ गया इस नाचरल लड़कों का खाना बनाना लड़की का फीना ट्रेंड हो गया है हमारे विजेवाड़ा की लड़किया भी कम नहीं है वैसे किसी का कॉंपेटिशन नहीं है वैसे येस हैदबाद इसे बहुत चड़ गई आनंद इसे ऐसे घर लेके चले गए तो खाना नहीं ग्रवचन मिलेंगे देखो अब हम अमारे घर नहीं नीर्चा मासी के घर जा रहें ओके ना आनंद को कीज दो किस दूँ है ये सब के सामने नहीं कीज दो कापी है चलो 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 वरी दो वरी पीना हो तो मेरे घर में एकदम फुल स्टॉक रहता है पीना हो तो पापा के साथ ही उनका वो गाना गाना मेरा उनके साथ पीना आहा क्या मजा आता है पता है हाहा हाहा हुचे भी आ रहा है मजा ना उहां हुखाय था ना मैने पीजा हुआ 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 ये, फाइल पुलो, बिलिवडिग एपादे, अच्छा, इस तू मच, अच्छा तुमसे एक बात कहूं, जब मैं तुमसे पहली बार मिला था ना, तब से तुम में बहुत चेंज़ेस, और आइलाइक है, आनन, मैं वाइन पीना चाहती थी, बर वाटका पी गए, ताइस अच्छा तुम ने कुछ नहीं कहा, घर भी तुमने कुछ नहीं कहा, यह गेव मी माइस पेस, थांक यू, यह नो वाट, यह रिली लाइक यू, हां, आइड राली लाइक यू, एए है थाधरबाद, तुम विजय वाड़ा को डीप लव करने लगी हो ना, तुम मुझे इत मत करो, अगर तुम्हें उल्टी हुई तो उसका रीजन मुझे समझेंगे लोग मासी, आज चो इसने पी के तमाशा किया ना, वो छोटा मोटा नहीं था आनन को गली-गली गुमाया होगा इसने, है ना आनन हाँ, वैसे भी, वाइन कितना भी पी ले चलता है, हेल्थ के लिए अच्छा होता है बड़ा वकील बन रहा है और हमने वोट का पी है, ये पता है मासी को हम मासी से कुछ नहीं चुपाते, भीरचा मासी की बहुत रिस्पेक्ट है साइकॉल्चिस पर प्रफेशन, इंडिपेंडेंडेंट लेडी, शहादी भी नहीं की आनन, पता है अक्षरा ने मुझे ही, तुम्हारे बारे में सब कुछ बता दिया अपनी मा से जादा, वो मुझ से ही क्लोज रही है ये ये राइट चॉइस फॉर है मासी, दही है क्या देखा न, आते ही पहले ओमलेट मांगने लगे और देखो अब महरानी को दही चाहिए तब चड़ी थी, अब उतार रही है फ्रिज में होगा अक्षरा शुरू से ऐसी ही है इसलिए हम लोग इसे कन्फूशन क्यूटी कहकर बुलाते है यूनो, वो एक कोश्चन माग जैसी है इससे कभी answers एक्सपेक्ट मत करना मैं कौन से रूम में सोऊ, इस रूम में या उस रूम में मैं और मेरे पती इस रूम में सोझाते, तू उस रूम में सोझा और मैं तुम मेरे रो में सोजा ऐसा प्रोग्राम मत रख बहना तेरे ममी पापा जब इसकी पेरिंट से बात कर लेंगे न तब तु जैसा चाहे वैसा प्रोग्राम रख ले न समझाया न वो तो बस ऐसे ही बोल गई अच्छा कवरिंग तो मस्त करते हो तू आधी रात को पीकर सबकों पे घूमने लगी है आपकी बेटी सुन रहे हैं ना लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे बोलिये सुहाग रात को दूद के गिलास के बदले बियर गिलास से इंटर करने वाली दुलहन कैसे दिन आगे कल जब आपकी बेटी के बारे में पेपर में आएगा तो अराम से बैठ कर पेपर पढ़िएगा आधी रात को घर आती है आप कुछ पूछेंगे नहीं क्या लेट आने पर माने गुस्से में आकर बच्ची को डाट दिया और बच्ची अपना घर छोड़कर चली गई आप मुझे धमका रहे हैं मैं तो न्यूस पेपर पढ़ रहा हूं हेड्लाइन्स मां कब से मांग रही हूं सर भटा जा रहा है मेरा कॉफी दे दो ना कॉफी नहीं बेटा वोट कला के देती हूं ना बर्फ के बिना तो वो नहीं पिएगी मां सुनिये ना सामने वाली कावेरी को देखिए वो लड़की कॉफी भी नहीं पीती है क्या है बहुत हजी आ रही है नहीं पेपर पढ़ रहा हूं देख तू रही हो अब आपका हो गया ना ठीक है सुनिये क्या आपने ये सोचा रात में जो कुछ भी हुआ उस लड़के ने घर पे बता दिया होता तो क्या होता बताईए मां आनंद ऐसा कुछ नहीं कहेगा बहुत अच्छा है सुलिया बहुत कूल है वो बहुत कूल है ना तो जल्दी से उसके घरवालों से बात करके रि बात मेरे नम क्यों ले दे आदत हो गहीरे ना क्या है हां मैं हनुमंत राव भ्ता ना में सुनरों बोल IPS at ऐख कृता मैंम करण्सारा भी है कंशर्णा पिता बोल शेके ना तो बहुता था ना मixa समे करले ना तो बहुत खूश है वुदसे आप मेरी पतनी का नाम कीसे जानते हैं आपने अभी तो कहा था कि आप लाता क new है मैंने तो बताया था आपको इसका नाम तुम क्या हड़ीया तोड़ोंगेट वह क्या इसकी तूट रही है कहां पर जो किनो तुम तुम सब्सक्रा है कुछ नहीं वो मैं रिंग लाने के लिए बोल रहा था अच्या यही बताने के लिए फोन किया था मंगनी की रस्वम अगर हम पूरी कर लेते तो आनंद रक्षरा के बारे में बात कर नहीं है जी बोलिए बात करिए बोलिए तो फिर हम मिलते हैं हां ज़रूर जी जल्दी ठैं अकल होती तो काम पूरे करता अकल नहीं है तो काम अधूरे छोड़ता घोबरे जैसा बड़ा हो गया है अकल इक्नम बच्ची जैसे मैं कुछ औरी समझ रहा था अब मैं अपनी बेटी की क्या तारिफ दूठ जैसी साफ बच्ची है हमारी अक्षरा कॉफी भी बना लेती है कॉम प्लैन भी बना लेती है मेरी पोते के साथ घर तो बस आलेगे ना मम्मी आपने कॉल करके बात तो शुरू कर दी वरना हमारे बच्चों के लाइब में वैल यहां मजाख ही चलेगा या शादी की बात भी होगी क्या बात कई है मा भाई साब शादी से याद आया मूहरत आप लोग तैय करेंगे या फिर हम तैय करें कोई भी तैय करें क्या फर्क पड़ता है हम सब साती है ना एक छोटी से रिक्वेस्ट अगर आपको बुरा न लगे अक्षरा के मुंडन के लिए बचपन में विजयवाडा के मादुरगा के मंदिर में गए थे शादी भी वही करने की मन्नत मांग ली थी हमने बस यही एक रिक्वेस्ट है अरे क्या बात है विजयवाडा में ही सब क करना है तो शादी के मंदब से लेकर सारी तयारिया मैं खुद देख लूँगा आप हापी ली रिलाक्स हो जाओं कि लड़के वाले लड़की वालों की अब बिदाई करेंगे लेकिन दहेत सामने से नहीं मांगना चाहिए कैसी बात कर रही है आप माताजी मोबाइल सिगनल यह क्या सिगनल है भाई साफ आजकल बच्चों को सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए प्राइवेसी अक्षरा आनंद को उपर ले जा और अपना गार्डन दिखा दो वोओ वाट अगार्डन तुमारे फादा दिया ना इसके वाडन हेई सो प्रिटी सो ग्रीन सो ब्यूरिफुल आनंद हम जब से मिलें हैं तब से अब तक वक्त कैसे बीद गया पता ही नहीं चला ना या आई नो हमारी पहली मुलाकात तुम्हें याद है क्या हाँ विजेव नहीं देखा कि कौन है लड़की भाई बिलकुल मेरी माज ऐसी है अगर ये घर आ गए तो जिन्दगी सवर जाएगी बस से उतरते ही फोन नंबर मांग लिया था तुमने दिया ही कहां मेरा नंबर लेकर कॉल करने वाली थी ना बहुत दिनों तक वेट कराया ना वेट करता कॉल तो आया वैसे तुम्हें मज में क्या अच्छा लगा तुम्हारा केरिंग नीचर आनन तैंक यू आनन आफ टॉक तो यू अल्राइट लीज अब बोलो क्या है नानन मैं एक साडी की डिजाइन सेलेक करने के लिए भी बहुत टाइम लेती हूं तो ये शादी इंगेज उसे भी बड़ा डिजाइनर एक और है जो भी होने वाला है वो डिजाइन करता है हम तो बस कट पुतली हैं हेलो राइटर सहाब अपने डालोग अड्स में इस्तिमाल करना अक्षरा पर नहीं हाँ हाँ ए अड्स याद आया कला मंदर के लिए नया आड करने जा रहा हूं कॉंटेंट जबरदस्त है सुनो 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 कला मंदर की नई साडिया सस्ती टिकाव कई साडिया शादी के घर में ओल हैपी लेडिज किड्स और जैंड्स के लिए स्पेशल डिसकाउंट्स स्वागत कर रहा है कला मंदर कला मंदर कला मंदर टेक्स्टाइल्स टिक-टक, है? शादी के नाम से मेरे तो हाथ-पैर कापने लग जाते हैं, रिष्टेदार तो हमारे बहुत हैं, पर काम के बद सब पीर दिखा कर भाग जाते हैं, भाबी. बाबरे, शादी कोई छोटी चीज थोड़ी है? ये मंडप, जेवर, साड़ियां, कपड़े, महमानों की खातिरदारी में भी कोई कमी नहीं रहनी चाहिए न, भाबी. आप टेंचन मत लीजे, भाबी. सब लोग मिलके करेंगे तो सारे काम आराम से हो जाएंगे. बहुत शुक्रिया, भाबी. आपकी ये बात सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा. हम वैसे उपर क्यों आए हैं? टाइम वेस्ट करने के लिए क्या? हाँ, बोलो क्यों आए हैं? हम विजयवाडा के लड़के बहुत रोमैंटिक होते हैं. कुछ भी करते हैं, बहुत रोमैंटिक लिए करते हैं. आनन, क्या कर रहे हो? तुम नहीं चानती क्या? मा कभी भी उपर आ सकती है. मा तो नीचे बहुत बिजी है. बगल के टरस से किसी ने देख लिया तो? देखने दो ना, कुछ सीखी लेंगे. आई यू शूर? पक्का. मैं तो बस I Love You बोलने आया था. मैं कहीं भी शुरू नहीं हो जाता. मतलब मैं इसा करती हूँ क्या? उस दिन मुआ मुआ करके तीन पपी दी और I Love You बोला तुमने? कहा? उस रात को. मुझे सिफ I Love You तक याद है. तुम लड़कियां कभी मानती नहीं ना? मुझे सिफ I Love You बोला तुमने नहीं हो जाता. आनन, मुझे तुमारी फैमिली बहुत अच्छी लगी. लेर सो स्वीट. सब स्वीट बहुत खाते हैं ना? इसलिए सब लोग स्वीट हैं. लिसेन, मैं बार बार एक ही बात कर रही हूँ ऐसा नहीं लगता तो. समझ गया, बोलो. हमने जो डिसिशन लेया वो सही है ना? किसलिए? शादी के लिए थोड़ा टाइम लेकर. एक दूसरी को थोड़ा और जादा समझ कर. हेलो, तुम्हारी निर्जा मासी ने बिल्कुल सही कहा था. तुम पक्का कन्फूजन पाटी हो. देखो, अक्षरा, शादी से पहले एक दूसरे के बारे में सब जान लेंगे तो, IPL मैच का हाइलाइट देखने जैसा होगा. अगर शादी के बाद जानेंगे तो, लाइब मैच की तरह आगे क्या होने वाला है उसका एक्साइटमेंट बना रहेगा. Are you sure? Yeah! Oh! Damn! अरे, क्या हुआ? आउट हो गया, यार. तुम मुझसे बात करते हुए मैच देख रहे हो क्या? हाँ, तो उसमें क्या हुआ? आज इंग्लेंड वसेज आस्ट्रेलिया का मैच चल रहा है. पर वो इंडिया का मैच तो नहीं है न? देखो, अक्षरा, जब हमारे अडोसी-पडोसी लड़ते हैं, तो हम कितना इंट्रेस्स से देखते हैं. ये भी वैसा ही है. वो, वो, वो. वो, वो. हे, मैच बहुत बढ़िया चल रहा है. थोड़ी देर बात कॉल करता हूँ न? अल्राइट? या, बाइट. या, बाइट. बाइट. विजय? हाई. हाई. कैसी हो? वेल, सीधा पॉइंट पर आता हूँ. मैं तमसे बोलने आया हूँ. आई. आई. ये तुमारे लिए सुर्पाराइजिंग होगा. हम दुनों के उपीच जभी प्रॉबलम हुई है, तुम ही पैच अप करती थी. पर इस बार तुम नहीं आई. मैं बहुत रेसलेस हो गया. आई. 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 आउने सोरा था. तब मुझे समझ आया, मुझे सौरी बोलना चाहिए था. आई. मुझे लगा था कि तुम मझे इग्नोर करोगी या मुझ पर चलाओगी बढ़ तुमारी स्माइल देखकर और तुमे इदना कूल देखकर आम रिली हैपी सच बताऊं तो अवस देन लुक विजय दोंट राइट कॉन्विंस मी लेट्स नोट दिग इन तो पास्ट I moved on. मेरी शादी होने वाली है. उसका नाम अनन्द है. वो भी विजय वारा से है. Akshara, I know it's my mistake. But how can you do this to me? I'm not answerable to you anymore, Vijay. So, तुमने शादी के लिए हाँ कह दिया है क्या? Decision बहुत fast नहीं ले लिया. हमेशा सारे decisions long run के लिए work out नहीं होते हैं. कुछ decisions fast लेने चाहिए. पता है आनन्द में मझे सबसे जादा क्या पसंद है? गल्ती चाहें मेरी साइट से हो. He never walks out on me. वो हमेशा मेरे साथ ही रहता है. इसलिए वो बहुत important है. So, let's move on. That makes sense. Bye. Bye. Akshara. क्या मैं कभी call कर सकता हूँ? अगर कोई problem ना हो तो. Of course, Vijay. तुम कॉल कर सकते हूँ. Bye. Bye. अक्षरा की शादी तै हो गई है. ये सुनकर बहुत खुशी हुई भावी. हमें अपनी और बच्चो की शॉपिंग करने नीच चाहिए. दस-पंदर दिन पहले सब ख़तम करना होगा. हमारे पोटे की शादी तै हो गई. लड़की बहुत सुन्दर है. अरे मोहरत, बताते हैं सब को बताएंगे इतनी बिजल्दवाजी क्या है. एक बात तो मैं भूली गई. हर गंटे लड़केवाले को चाय नाश्ता देना पड़ेगा. आनन को तो चाय बिल्कुल भी पसंद नहीं. ओली कॉफी. कॉफी और चाय तो होती रहेगी. महमानों को मिठाईयां भी तो देनी होगी. अरे उन्हें अगर शुगर हुआ तो? हम मूँ खोलते ही अप्शकुन बोलती है. रहती भर की अकल नहीं है. कभी तो अच्छा बोला कर बे अकल कहेंगी. बच्चो और बड़ों के लिए कोल रिंग्स और आइसक्रीम भी तो चाहिए. और अगर शाम को हाड रिंग्स मांगी तो? पहले इसे कमरे में बंद करो. महु मासी, आनन के मेकप के समयदारी मेरी है. आप चिंता ना करें. अब क्या कर रहे है, पापा? घर बना कर देखो, शादी करके देखो कहते हैं. शादी के लिए मैंनू डिसाइड कर रहा हूँ. उसमें बटर स्कॉच है क्या? नहीं है. पापा. अब क्या करूँ गर बना कर दे मैंने तो लिखा था. पर केटरिंग वाले ने कहा कि बच्चों को चॉकलेट ज्यादा पसंद है, इसलिए चॉकलेट लिख दिया. पर आपको तो पता है मुझे बटर स्कॉच पसंद है. हाँ, अक्षरा. पर वहां तुम मेरी बीटी नहीं हो. दुलहन हो वहाँ. वैसे भी वहां मंडप में बैठ कर तुम आइस्क्रीम खाऊगी क्या? शादी करके मंगल सुत्र पहन कर अपने घर चले जाना है. और फिर, हाँ? हाँ? है, क्या हो गया तुम्हें? हाँ? पापा, हाँ? शादी के बाद जिंदगी एक्दम बदल जाती है, क्या? रस्टिक्शन्स रहेंगे क्या? बताईए. अक्षर, जब तुम छोटी थी, तुम्हें याद है? पायल चाहिए, पायल चाहिए, कहकर बहुत जिद किया करती थी. कई दुकानों में घुमने के बाद तुम्हें जो पसंद थी, वही पायल लेकर आया. वो बहुत मजबूत और वजंदार थी और तुम्हें वही चाहिए थी. तुम फिर उसे पहन कर घर में इधर उधर घुमती रहती. ये दिखकर मैंने यूही पूछ लिया, बेटा दर तो नहीं हो रहा है? तब प्यार से तुमने एक बात कही थी, नहीं पापा, ये मजबूत है, भारी है, पर जब चलती हूँ तो इसकी चंचन की आवाज मुझे बहुत अच्छी लगती है, बाबा, इसे मैं पहने रखूंगी. शादी भी वैसी है, थोड़ा डर सा लगता है, थोड़ी दिक्कते आती है, थोड़ा दर्द भी होता है, पर आने वाली जो खुशिया होती है, छोटी मोटी नहीं होती. अरे, अरे, आपने भी कोई कम नहीं गाया, बले ही छोटी सी लाइन थी, पर मुझे उसमें लता मंगेश कर, आशा भोसले सुनाई दे रही थी, मुझे तो, कहते गाते गाना, खाते खाते खाना, दोनों खता हो जाते हैं, अरे, रे, मुकेश जी, मैंने आप से थोड़ी कह कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अक्षरा मुझे एक डाउट है, इतना पुराना गाना तुम कैसे जानती हो, मैं बताता हूँ बेंजी, मैं जब भी टीवी में गाने सुनता था ना, इतनी इसी थी, तब से मेरी गोदी में बैटकर गाने सुनती थी ये, अनुगा, इंजॉइमेंट, तुम भी क्यों नहीं चलती, क्या बेटी तुम्हें अपने प्रिता से पर्मिशन चाहिए, क्यों भाई तुम अपनी बेटी को तना दबा कर रहें, आप बस और कीजिए, आप से वो मेरे घर की बेटी नहीं, आपके घर की बहुत तमस्या, ओके, इस खु आनन, मेरे लिए, नई वेटर के लिए है, जाके दे दो, सॉरी, हेए, बहुत सुंदर है, मैंने सिलेक किया है, मुझे टी ट्वेंटी मैच और टाइटन वाच बहुत पसंद है, वाव, हेए, इधे दो, टू रेड वेल्वेट कापकेक्स, वन क्लब सेंविच, मुझे नहीं पुछो के, तुम्हारे डिसाइड करने से लंज कहीं, दिनर टाम मेना बदल जाए, इसले मैंने ओडर करा, वान सेकंड, येस प्लीज, हाँ विजय, मैं तुम्हारे नमबर क्यों डेलीट करूंगी, मैंने कहाना विया फ्रेंड, बोलो, साड़ी, साड़ी, मुझे बोलना चाहिए, ये बहुत अच्छा है, तुम फोन पर तीन मैंने स्टार्ट कर दिया, हाँ विट, कैसी है, हां, हां, बहुत अच्छा है, अच्छा है, हां, हां, अच्छा है, विजय का कॉल आया था ना, हां, शोक लगा ना, यूने वाला पती सामने और साइड में जाकर बात कर रही हो तो, पक्का उसका एक्स बोईफ्रेंट ही होगा, इस दुनिया में बिना धर्म का इंसान होगा लेकिन बिना पास्ट का नही तुम दिन बर दिन डिफरेंट लगने लगे हो, विजय भी बहुत डिफरेंट इंसान था, इन फाक थोड़ा मेंटिल भी था, ऐसा क्या हुआ, अरे, पूछ रहा था नंबर डिलीट कर दिया क्या, हीज माट, इसमें क्या हुआ, भारगवी का नंबर अब भी मेरे पास है, बटाया था ना, कॉलेज लब, उनके साथ फ्रेंडली रहना गलत थोड़ी ना है, वैसे उसने कॉल क्यों किया था, बेसिकली वो भी विजय वाड़ा से है, विजय वाड़ा और हैदरबाद दोनों में ही उसके बुटीक के ब्रांचेस है, कुछ सारी डिजाइन्स में तुम पीकर गिर सकती हो, ये मुझे यकीन है, पर दुबारा उसके प्यार में गिरने का चांसी नहीं है, बेसिकली इस आनन्द के पास ही एक मैजिक है, और उसमें से कोई बाहर नहीं जा सकता, बुम बुम बुम, तुमें थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस है ना, ओवर कॉन मतला? ओन हर कॉन्फिडेंस, वो मेरी है, ये कॉन्फिडेंस, जो अपने आप पर भरोसा करता है, वो दूसरे पर भी करता है, किसी बड़े आदमी ने कहा था, कौन? मैंने, ये तो पक्का तुमारे विजेवाडा कि समाटने से ना, थेंक यू, थेंक यू, थेंक यू, थे मैंने इन सबको कितना मिस्किया जानती हो मैं सिफ वर्टिकल डिजाइन को ही अच्छा समझता था होरीजोंटर से जिस्ट किया तुमने और टॉप के ओपर पर्स लगाने का आइडिया भी तुमारा ही था अमेजिंग क्लाइन को तुमारा डिजाइनिंग स्टाइल बहुत अच्छा लगा अब समझाया उन लोगोंने सिफ तुमारे डिजाइन्स ही क्यों मांगे तुम्हें सौरी बोलने के हिम्मत नहीं हो रही थी वरना हमारा बुटिक तो नजाने कहां होता ओ अच्छा तो इस वज़े से तुमने सौरी बोला था नहीं नहीं बिलकुल नहीं ओके एनिवे मुझे जाना होगा आनन हैदरबाद आ रहा है ओ सो मा ने उसे डिनर पर इन्वाइट किया है बहुत ज़्यादा पसंद करती है उसे मुझे जल्दी घर जाकर रस्मलाई बनाना सीखना है आनन की फेवरिट डेजर्ट है सो अब तुम हुमारे विजवाड़ा की लड़की बनने जा रही हो ठीक है मैं चलती हूँ अक्षरा फॉर्स लव इस अ मोस्स मेम्रेबल कहते हैं इनकेस तुम्हारी शादी फिक्स नहीं होती तो अगर मैं सौरी बोलता तो क्या तुम मुझे दुबारा कंसिडर करती दीदी खीर तो बहुत ही चेस्टी है आनंद होता तो और भी मज़ा आता ए एक काम करें क्या अगर कल कोई विजवाड़ा जा रहा है तो उनके हाथ बिचवा देते हैं कोई ज़रूरत नहीं है रस्मलाई तो क्या पानी भी देने की ज़रूरत नहीं है कुछ ज़्यादा ही गुस्सा नहीं आता तुझे तो क्या हुआ मा कल सारे काम को साइड में रखकर मैंने उसके लिए रस्मलाई बना के रखी थी और उसने फोन पे आना कैंसल कर दिया सुभ़ से तुझे कॉल कर रहा है और आज नराज भी नहीं होती आज की लड़कियों को बिल्कुल अकल नहीं है यह और इंके कन्फूजन्स देखो ना मासी कैसे उसकी साइड ले रही है मासी यह लड़के ना लड़कियों को मैनेज करना बहुत अच्छे से जानते है शादी तो फिक्स हो गई ना अब मैं खुद उसके पीछे भागूँगी यह उसको भरोसा है आनन दीना बाकी लड़कों जैसा निकला अरे वो मुझे फोन नहीं करेगा तो मुझे गुसा आए गई उसे पता नहीं क्या तब भी उसने मा को फोन कर दिया क्यूं मुझे कॉल करेगा तो मैं घंटे बार बात करूँगी इस बात का डर लगता है उसे अरे जाने दे ना आनन ने तो तुझे कॉल किया था तेरा ही फोन नहीं लग रहा था बेचारा उसके क्या गलते बता अरे मासी ये बाते लड़के अपनी बातों को कवर करने के लिए कहते हैं मेरा फोन दिर मर रिंग पर रही था बहुत काम था मुझे चाहो तो विजय से पूछ लो दीदी बता रही थी कि तु दुबारा विजय के साथ मिलकर काम कर रही है तो क्या आनन इस बारे में जानता है हाँ जानता है उसे कोई प्राब्लम नहीं है ओ अच्छी बात है मासी सर्प्राइज तो ये है कि विजय ने मुझे सौरी बोला तो क्या विजय उसने सौरी बोला अभी तक उसने अपनी लाइफ में किसी को भी सौरी नहीं बोला है अपनी गलती कभी न मानने वाला विजय आखों में आसू लेकर सौरी बोल रहा था मासी तो जाकर पेपर में छपवा दे ऐसा क्यों इतना कुछ होने के बाद सौरी बोलना या ना बोलने का कोई मतलब नहीं इस टू लेट समझ गई न अक्षरा अक्षरा आनन को तू पसंद तो करती है न आनन की छोटी सी गलती पर उस पर गुस्सा मत हो जाना ओके आज विजय ने मुझसे एक बात पूछी मासी अगर तुम्हारी आजशादी फिक्स नहीं होती तो तुम मुझसे शादी करती क्या तू एकसप नहीं करेगी न अक्षरा तुम दोनों अलग हो गया थे तेरी उसके साथ हैपी मोमेंट्स बहुत कम थे और जगड़े जादा होते थे पास की वज़द से अपने प्रेजंट को खराब मत कर फ्यूचर में बहुत प्राब्लेम्स होंगी आनन्द बहुत ही अच्छा लड़का है ऐसे फैमिली आजकल मिलती कहा है अक्षरा डोंट बी कन्फ्यूस्ट अक्षरा अरे यार दीदी बोलो मैट्स में मेरी थोड़ी हेल्प कर दो ना तेजू कल मुझे वेडिंग कार्ट सेलेक करने के लिए विजेवाड़ा जाना है यार दीदी परसो चले जाना प्लीज मैंने अल्ड़ी टिकट बुक कर ली है सो अब आपको बहन से जादा शादी इंपॉर्टेंट है सही कहते हैं लोग नए रिष्टे जुड़ने के बाद ना लोग ना पुराने रिष्टों को भूल जाते हैं अपने सड़ेवे एक्जाम्बर्स अपने पास ही रख वसे नेक्स्ट यह मैं यहां होंगी नहीं तो तू क्या करेगी तू पढ़ाई कर मैं आनन से बात करके आती हूँ ओ हाई आनन क्या कर रहे हो ओनलाइन शॉपिंग कर रहा हूँ कौन से कलर की शोट लू यह सोच रहा था कल तू मुझे नौ बजे पिक अप करोगे क्या है हम हादराबाद मही रहते तो कैसे पिक कर सकता हूँ बाभू विजय वाड़ा तू मैं तुम्हारे गाओ आरी हूँ ओ क्यों साथ एम के साथ एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट डिसक्स करने के लिए बुद्धू कल हम वेडिंग काज सेलेक करने वाले थे ना अख्रा लिसन आम जेनुविनली जेनुविनली सॉरी अच्छली मैं कल वाइजएक जा रहा हूँ सेमी फाइल मैच है सुनराइस वर्सेस मुंबई इंजिन्स टिकेट्स बहुत मुश्कल से मिले हैं पर मैंने अल्रेटी टिकेट्स बुक कर लिये हैं अ उस टिकेट का क्या यह मैच फिर से नहीं होगा वरी इंपॉर्टन मैच प्लीज अडर्स्टाइब इस ओके सो स्वीट थैंक यू सो मच अक्षरा लव यू एई तुम भी का होना बाई फीलिंग शाय, सो स्वीट तेजू, तुझे डाउट्स क्लियर करने थे ना, यहां आजा क्यों दीदी, जीजू से रोमैंस हो गया आई पेल मैच है, सन्राइजेस वर्सेस मुंबई इंडियन्स क्या हुआ, आप नाराज हो गई मैच के चक्कर में वो अपना वेडिंग कार्ट सेलेक्ट करने की बाद भी भूल गया आपने फिर भी कुछ कहा क्यों नहीं दीदी, आपना बहुत बदल गये हो अगर वही विजय होता तो अब तक दो फोन के टुकडे टुकडे हो जाते बट आपने जीजुक को कुछ भी नहीं कहा हम, I think शादी के बाद, girls have to change, सही कहाना दीदी, गुट नाइट नाइस, वेरी नाइस, थांक यू करेक्ट टाइम पर कॉल करके बुलाया, वरना मैं अब तक हाईवे पर होता, I was just about to leave वैसे, इतना अजन्ट क्यों मिलना था, anything specific? कुछ नहीं, just like that, तुम्हें अपनी इंगेश्मिन की फोटोस भी तद इखाने थी ना तुम बहुत सुन्दर हो थांक्स, कॉंपलिमेंट था, इससे पहले तुमने मेरी तारीफ कभी नहीं की इसलिए दू चली गई देखो विजय, पहले जब तुमने मुझे प्रपोस किया था तो मैं थोड़ा हेसिटेट कर रही थी फिर मैंने सुचा कि वाइनौट मैंने भी नहीं रोका थांक्स, मुझे ना रोकने के लिए उस दिन से ही मैंने किसी और पर एमोशनली डिपेंडेंट होना छोड़ दिया हमेशा के लिए बटक्षरा, एक बार मेरी बात तो सुनो, प्लीज वान मिनिट हेलो, आनंद हाँ, बोलो ओके, कब? कल ही ना? हाँ, हाँ, मैं पहुंचती है, तुम एक कॉल करकी हूँ हाँ, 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 नो रॉप्रुट। एई, चल कपड़े फोल कर हाँ, हाँ, यह रख ले, आनंद के लिए बेसन के लड्डू, यार से रख ले ना, उसे बहुत पसंद आएंगे, आपके पेटू दमाद को कुछ भी खिला लो, वो कोई बकासुर से कम है, अरे चुपकर, यह क्या है, आनंद के बारे में कुछ भी बोलती रहती है, क्या हु उन्हें अभी खुश रहने दो, बाद में सिर्फ मेमरेज, उसके बाद तो यही सब, फिल्हाल तो आपको वॉकिंग पे जाना है, जाए, अक्षारा के लिए वेट कर रहा हूं, चला जाओ, आप चले जाए पापा, कल जल्दी निकलना है ना, मैं जल्दी सो जाओगी, पक गुड, वहां पहुँचने ही मुझे मेसेज करना, क्या हुआ, क्या हुआ, मैं नहीं करूंगी तो आप तो जरूर कॉल करोगी ना, ममा, बेटी पहुँच गई क्या, सब ठीक है ना, यह छोटा-छोटा प्यार कितना सुंदर होता है ना, मा, कहां हो, किसके साथ हो, खाना क्या घर कब आओगी ऐसे मुझे कई बार मेसेच किया है ना आपने पर मैंने कभी आपका रिप्लाइ ही नहीं दिया I'm sorry मा क्या बोल रही है शादी के बाद सब कुछ पहले जैसा नहीं रहेगा ना मा मुझे ये सबजी अच्छी नहीं लगती बाहा से प्लीज ओमलेट लेके आ जाओ ना पापा से जगड कर रिमोट छीन कर टीवी नहीं देख सकती जब मर्जी बिस्तर पे घंटों सोई रहना जैसे चाहे वैसे रूठे रहना ये सबब नहीं हो पाएगा ना मा सास ससूर चाहे जितना प्यार दे दें वो मापापा की जगए नहीं ले सकते मा यहां मैं बिल्कुल अपने मन के हिसाब से रहती हूं मा वहां उनके हिसाब से रहना पड़ेगा जब वहां होगी तो तुम मेसेज करोगी ना अक्षरा क्या सब ठीक है वहां तब मैं रिप्लाइज जरूर करूँगी मा माँ मिस्यों अम्हाँ हेलो आनन मैं पहुंच गई कहा हो तुम तुम पहुंच भी गई या तुम आ रहे हो ना मुझे पिकड़ने के लिए या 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 आ रहा हूं आ रहा हूं तुम इदा हमारे घर चली जाओ ना तुम्हारा घर गाउं के उस तरफ है पहले आके मुझे पेक कर लो ना आ रहा हूं ना I'll be there अच्छा लिसन तुम पहुंच ले से पहले मुझे मुझे मिस कॉल करना ओके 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 बाई ब्रो थर्ड लाइन बहुत इंपोर्टन्ट है बेज बढ़ा दे हलो टेजू एक्जाम कैसा रह तेरा बढ़िया ओ वेरी नाइस अच्छा ठीक है आते वक मैं विजेवाडा के सारे फेमिस स्वीट्स लेकर आऊंगी ठीक है ना पहले मुझे आनन से मिल ले दे वो अभी मुझे पिक करने के लिए आ रहा है मैं बाद में बात करूँ बाई गैस अपना ट्यून तो बढ़िया है पर थर्ड लाइन में मजा नहीं आ रहा हमारा एड क्या है एक लड़की एक लड़के के लिए वेट कर रही है वो लड़की बहुत इगली वेट कर रही है बॉइफ्रेंड का वेट करते हुए औक सो मिनरल वाटर से अपनी प्यास बु है ना ट्यूनर का इफेक्ट चाहिए उसमें हम ओ गाइस वन सेकंड जस्ट अ कॉल हेलो कहां हो आ रहे हो के नहीं भूल गए क्या 10 मिनिट्स बस निकल रहा हूं अभी तक निकले भी नहीं हो तुम ओके 10 मिनिट्स मैं आ रहा हूं अनन तुम्हारे बास ताइम नहीं है तो मैं वापस चली जाओंगी ये क्या बात हूं ये अपसेट होने के लिए आनन मैं अपने सारे कामों को साइड में रखकर यहां आई हूं और तुम हर चीज को लाइडली ले ले लेते हो हर वक्त कोई ना कोई रीजन रहता है नहीं बाबा जस्ट फ्यू मिनिट्स ऐसा करो त इतने कॉम्प्लिकेशन किस लिए हापिली ओटो लो पांच मिनिट पहुंच जाओंगी बाबा होटल पहुंचते ही उसी रूट पर स्ट्रेंट जाते हो लेना सेकिंड लेप नो अक्चिली थर्ड लेप समझ गई ना वो सड़क के पास पहुंचते ही मुझे कॉल करना मैं हादे बाई बाई इत्रव स्वाइब नहीं भी है अनन भी मैं दूदु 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 दुदु दूदु प्लीज, फोगिव मी, लेट हो गया, बहुत ट्राइ किया, तू मच अव वर्क, अर्जन्टली एक ट्यून डिलिवर करनी थी, इसलिए लेट हो गया, थैंक्स, मेरा वेट करने के लिए, अ, मैं चलता हूँ, अ, हाई, आम आनन्द, विजे, ओ, विजे, वट्रफूल, अरे, जब ये तुम्हारे साथ ही था, तो क्या प्रोब्लम थी, बुलाया तुम्हें था, तुम नहीं आये तो, ओ, या, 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 ये भी विजे वड़ा से है न, अक्षरा ने बताया था, तुम भी विजे अक्षरा, थैंक्स, बाई, तुम रुको विजे, क्या हो अक्षरा, क्यों इतना गुस्सा, मैंने बताया था न, अर्जेंट काम था, इसलिए लेट हो गया, यकीन करो मेरा, कमान या, रक्षरा, कभी-कभी हम काम में अटक जाते हैं, इतनी इसी बात पर, इस नॉड़ बिग डील, अनन्द, तुमने मुझे वेट कर आया, और सिर्फ एक सौरी बोल रहे हो, इतना ही न, मुझे यहां आकर तुम से मिलने के लिए बहुत प्रिपेर करना पड़ता है, मैं हर रात पापा और तेजू के साथ वॉक करने के लिए जाती हूँ, पर कल रात मैं नहीं गई, क्योंकि आज मुझे जल्दी उटना था और उटकर मुझे तुम से मिलने के लिए यहां आना था, यहां आने के लिए मैं सब कुछ, सब कुछ साइड में रख कर आई, मेरी तब यह ठीक नहीं थी, फिर भी तुमने बुलाया, तो मैं आई, I traveled a lot, not just physically, emotionally, mentally, और तुम अब क्या बोल रहे हो, what is a big deal कहाना तुमने, it is a big deal, dammit, मैंने अपनी सारी priorities change कर दी, हमारी शादी के लिए, और तुम, अरे, कमान अक्षरा, बताया ना, लेट हो गया मैं मानता तुम, sorry कहाना मैंने, I am really sorry, चलो, सब मिलकर lunch करने चलते हैं, it's okay, no, Anand, it is not okay, it's just not okay, जो भी हो रहा है, मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा, तुम मुझे पहली बार में ले, Anand, जैसे नहीं लग रहे हो, तुम्हें याद है, मैं जब विजवारा आई थी, तो अपने अंकल के घर के अड्रेस को लेकर confuse हुई थी, तब first time मैंने तुम्हारे नंबर पर call किया था, पांच मिनट, सिर्फ पांच मिनट में तुम मेरे पास पहुच गए थे, तुम मुझे मेरे अंकल के घर ड्रॉप करके चले गए, उसके बाद से हम जब भी मिले, जिस तरह तुम मुझे प्यार दिया, मुझे जैसा response दिया, मेरे लो रहने पर तुम कितने restless होते थे, मैं लेट करती थी, तुम मेरे लिए कितना eagerly wait करते थे, आनन, वो सब कुछ क्यों बदल गया, उसके बाद मैं विजवारा आना चाहती थी, तो तुम्हें मैच जाना था, मुझे मना किय और अब मुझे रोड पर खाड़ा कर दिया, वाई आनन, वाई, रुको वे जै, इसे तुम्हें भी सुनना चाहिए, ये भी पहले तुम्हारे जैसा behave करता था, पहले इसने मुझे बहुत special feel कर आया, और बाद में सब कुछ बदल गया, तुम्हारे में और इसमें difference क्या है, तुम सारे के सारे लड़के, सब एक जैसे होते हो, क्या, पहले care दिखाते हो, फिर granted लेते हो, हमारे confirm करते ही तुम इतना क्यों बदल जाते हो, आनसमी आनन्द, विज़र बदल गया, और इसलिए मैं उससे दूर हो गए, और अब तुम, तुम्हें भी वही changes देख रही हू कल शादी के बाद तुम और भी ज़्यादा बदल गए, तो मैं क्या करूँगी, शादी हो गई तो जैसे भी रहो accept करना पड़ेगा ना, एक बार शादी हो गई तो उसके बाद मैं कुछ नहीं बोल पाऊंगी, मैं अपनी मन की बाद भी नहीं कह पाऊंगी विजे जब वापस आया तो, आयव मुवड ओन कहा था विजे ने जब सौरी कहा तो, नीजम असीन एक बात कही थी इस टू लेट, अक्षरा बोलो आनद, इस टिल नॉंट लेट, बोलो आखिर मेरी खुशी किसके साथ होगी, ये डिसाइड करने का चोईस मेरा है, बोलो आनद मैं किसके साथ अपनी पूरी लाइफ बिताना चाहती हूं वो पूरी तरह मेरे ही हाथ में है, ये बोलो तो अभी भी मैं अपनी लाइफ का डिसिजन ले सकती हूं यह बोलो आनन्द, प्लीज बोल दो आनन्द हाँ, अक्षिरा, तुम्ही सही हो, डिसिजन तुम्ही ही लेना है, अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, तुम किसके साथ अपनी लाइफ बिताना चाहती हो, वो भी तुम्हारे हाथ में ही है, हम दुनों की शादी से ज्यादा, तुम्हारी खुशी ही इंपॉर्टन्ट है, अक्षिरा, अगर तुम्हें थोड़ा भी डाउट है, तो हम यहीं रोक देते हैं। वो भी एक शाम थी, यह भी एक शाम है, याद आती है जिसकी वो जिसकी तलाश में मैं घूमा शहर शहर याद आती है गुजारे हुए पल वो शाम वो शाम वो शाम फिल लगता है गाना ऐसे अच्छा नहीं लगा, कुछ और गाता हूँ कल थी यहीं, आज नहीं, क्या फिर कभी मुलाकात हुई मैंने तुम्हें प्यारी गारे हो पापा। क्या हुआ? मेरी सिचुएशन पर गारे हो क्या? हुआ क्या है? बादलों के बिजली गिरती है क्या? नहीं गरती, पर यहां पर गिर गई तु जल्दबाजी कर रही है, अक्षरा? नहीं, मैंने ठीक ही किया आके तेरा प्रॉब्लम क्या है? तो सोच क्या रही है? मैंने अभी तक कुछ नहीं सोचा है, मासी कुछ सोचने के लिए थोड़ा टाइम तो चाहिए ना? अगर एक बर साथ फेरे ले लिए तो फिर अपने कदम पीछे नहीं ले पाऊंगी शादी के बाद उनके घर में टीवी, फ्रिज, कबर्ट जैसा कोई फ़रनिचर बन के तो नहीं रहना चाहिए ना? वैसे भी लाइफ पार्टा से लेक करने के लिए मैं थोड़ा टाइम ले रही हूं तो गलत कर रही हूं क्या? तो यह हुआ था पापा अगर बारिश के कारण मैच डिले होता है तो हम वेट नहीं करेंगे क्या? क्यों नहीं करेंगे? मैं वहाँ पहुचने में थोड़ा सा क्या लेट हो गया इतनी सी बात के लिए मैं बदल गया पहले जैसा नहीं रहा अब उसे सोचने के लिए कर जाना, चीटिंग होती है न पापा ए तो उनको समझता क्या है? लड़कियां है ना उनको हेंडल करना हो तो मैंने प्यार किया मुवी में जितना सलमान को पेशंस था उतना तुझे होना चाहिए तब प्यार में पड़ेगी अल्रेडी मेरे प्यार में थी पर अब क्या करूँ अब अगर जमीन खोदने के बाद भी अगर पानी नहीं निकला तो क्या करना चाहिए दूसरी जमीन बर खुदाए करनी चाहिए सुनो, तुम लगों की प्यार में यही प्रॉब्लम है तुम लोग ठीक से जजमीन नहीं करते हो हर बॉल पर सिक्स मारना चाहते हो कुछ छोड़ देना चाहिए कुछ डिफेंड करना चाहिए वरना आउट हो जाओगे बेटा इन लड़कियों के साथ आराम से सिंगल लेते हुए लेते हुए करक्ट टैम आने पर सिक्स मारना चाहिए और देखो गेम को बीच में नहीं चोड़ना चाहिए समझ रहे है न मेरी बात समझ गया पापा तेरे समझने को नहीं आक्षरा को समझना चाहिए क्यों मेरे दोस्त कहां चला क्या यह ग्लास वहां कैसे पहुचा? मैंने छोटा सा सित मार लिया चेर्स तेजू पूरी रात में सो नहीं पाई सो नहीं देना तेजू यार गुसा आरे सो नहीं देना तेजू तु कब आई यो ऐसे मैं था एक्सपेक्टी नहीं कर रहे थी मेरे बिना तु शादी कैसे कर लिती? आजा बैट जा और बता राहूल भी आया क्या? यार राहूल के बाद साइड में राख तू बताना यार तुझे रात में नीन नहीं आई? कल रात आनन यहां आया था क्या? रूम में नहीं सपने में वैसे तू ऐसी कैसे हो गई? लड़की जैसी लगी नी रही? जैसे किसी चीडिया की तब्यत खराब हो दुलहन बन रही है खुश रहना चाहिए शादी के बाद ऐसी पड़ी रही तो घर से बाहर निकाल देंगे चल हम बाद में गप्पे मारेंगे अभी जाके रेड़ी हो जा वैसे अंकल आपको पौधे इतनी क्यों पसंद हैं? क्योंकि हम उन्हें बस मुठी बर पानी देते हैं और वो हमें जिन्दा रखते हैं कुछ समय पहले तक इंसान पेड की च्षाओं में रहता था लेट्स प्लांट ट्रीज लेट्स सिफ ट्रीज बोलने से कुछ नहीं होता है यह संकल हमें इंप्लिमेंट भी करना चाहिए सही का अंकल इस बात से अंजान बहुत सारे लोग घर में कुत्ता पाल रहें लेकिन पेड़ पौदे नहीं इसलिए अपनी मा से हमेशा कहता हूँ पौदों को घर के सदस जैसा देखना चाहिए मा अंटी यह क्या आनन से काम करा रहे हो अब तिमसे तो नहीं करवा सकता न हां यह क्या है कांदा पोहा मतलब मैं यहां पौदों को खाना खिला रहा हूँ तुम मुझे नहीं खिला सकत आपके जैसा तो आपका पोहा भी सूपर है अब तक कववा चिल ला रहा था तो मुझे लगा घर में महमान आएगा तुम थी क्या यह ले लव तूखिला मैं कॉफी लेकर आती हूं कम आनद कराना चाहिए न हम यह तफिफ कौन अरे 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 अनद इस घर का दामाद है हम इसकी सेवा नहीं करेंगे तो और कॉन करेगा आपने सही का निजांटी यह है हमारा लेवल येस खिलाव खिलाव जीजु मेरी ड्रेस कैसी है डेरी मिल्क ने ड्रेस पहनी असा तुम यहां क्यों आगए मैं तो महीं था तुम ही लेकर आई मतलब तुम मेरे घर क्यों आगए साडिया लेनी है बैंगल्स लेनी है तुम्हारे लिए तुम तो बड़ी कंफूजन पार्टी हो ना इसलिए सेलेक्शन में हेल्प करने के लिए मैं खुद आ गया आनन मुझे डिसाइड करने के लिए टाइम चाहिए मैंने कहा था ना ओके ओके इसी बात को अंकल अंटी से बोल दो तुम पागल हो क्या ओके मैं खुदी बोल दूँगा अंकल अंक जगडे हो जाएंगे जैसे मुझे कन्विंस किया वैसे उन्हें भी कर दो एए देखा न तुम उनसे नहीं बोल पा रहे हो यानि मुझसे कितना प्यार करती हो समझाया तुम्हारा माइन नो-नो बोल रहा है तुम्हारा हार्ट होल्डाउन बोल रहा है ब्रेइन हमेशा कन्फ्यूजड होता है अक्षरा तुम अपने हार्ट से सोचो तब तक मैं तुम्हारी है मेरी क्लारटी मेरी है हुझे तो तुम से ही शादी करनी बागी तुम्हारी मर्जी है हूँ यह क्या तू अभी तक रेड़ी नहीं हुई आनन्द आ गया है वह आ गया तो उसके लिए अब रेदी हो के बैठना पडेगा कैसे बाते कर रही है, वो तो तुझे बाहर घुमाने ले जाने के लिए आया है ना मासी, वो क्यों आया पता भी है आपको, आप सबको इंप्रेस करने के लिए आया है बुद्धो कहेंगी, वो अपनी मर्जी से नहीं आया, तेरी मा के बुलाने से आया है अपनी इमेजिनेशन से बाहरा और जाकर पहले तैयार हो जा एए मैं बोर हो रही हूं कुछ बात करो बाहर चले क्या एए तुम भी ना जैसे न्यूस वाले एक ही topic को 100 पर बताते हैं वैसे बूल रहे हो इस topic को तुम कप छोड होगे क्या गेम शादी के बाद हमारी शादी के बाद है यह भी वही the topic हें हेज खूल बोलाना game है relax छिल हमारी शादी हो गई है सब्सक्रेंध सुाहराद भी हो गई स्ब्सक्रहाइब कि तो फिर लड़की, उसके थोड़ा बड़ा होते ही, उसकी स्कूलिंग हम विजय वड़ा महीं कराएंगे. क्योंकि तुम्हारा शहर है? ओके, हाइदराबाद में ही करते हैं, नो प्रॉब्लम. उसके करियर के मामले में तो कोई कॉम्प्रमाइज नहीं होगा, और उसे मस्त सौफ़वेर इंजिनियर बनाएंगे. तुम्हें उसे अमेरिका भेजना है क्या? तो डॉक्टर बनाते हैं. इंसानों की जान निकालने के लिए? तो फिर सिंगर? सिंगर चलेगा ना? पर एकदम सही कहा, मैं भी एक्जाक्टली यही सोच रहा था. स्टाडीज के लिए तो डिसिजन ले लिया हमने, लेकिन शादी के मामले में डिसिजन उसे लेने देंगे हम? माते, सही कहा एकदम तुमने? तुम भी अपनी शादी का डिसिजन अपने पेरेंस पर छोड़ दो ना, तुम भी तो बच्ची हो. ए, तुम तो गेम खेल रहे थे ना, अब ये क्या है? चलो टॉपिक बदलो. अरे? वैसे तुम कब लॉट रहे हो, विजवाड़ा? मैं क्यो जाओं, विजवाड़ा? कल बहुत स्पेशल दे हैं ना? तुम्हें याद है? आ, याइसे बूल सकता हूँ, तुम भी तो आ रही हो ना? वो कहाँ? उस दिन माहा ने बताया था ना, सबने फार्म हाउस जाना है. ओ, अच्छा. अच्छा. चलना पड़ेगा. मुझे अवाइड करके चले जाओ ना? ए, ए, कहाणी में नया ट्विस्स मतलाओ. माह तुम्हारे आने को लेकर बहुत एक्साइटिड है. अगर तुम नहीं आई तो, अपसेट हो जाएंगी वो. क्यों आनन, क्यों इतनी होप्स बढ़ा के बैठे हो? अगर मैं तुम्हें नो बोल कर दूर चली गई तो, तब क्या करोगे? क्या करूँ? दूसरी शादी कर लूँगा. हमारे फार्माईस पर उसे ले जाऊँगा. एटलीस नेक्स्ट येर. एंजिन मतलो, मजाग था. तुम मना करोगी तुम बहुत दुख होगा. एक बात जरूर बोल सकता हूं. तुम मेरी लाइफ में नहीं आई तो, तुम्हारे याद आई की अक्षरा. तुम मेरी बढ़ा रहे हूं. जानि इस बोस्क में बोन रहेगा उस बोन को अपने नाम करने के लिए कानपूर से करीना और सूरत से सुधाकर दोनों लगे हुए हैं को उस बोन को अपने नाम करेगा पैंग की सक गई जड़ी पैंग को समझ गई लेकिन पोन निस हो गया अब दूसरे दावेदार दुश्म करने वाले हुए हमारे घर का राजकुमार आनन और में के उसकी अरंधती की बैळम देवसेनाका दूसरा नाम हमारे होने वाली पहुरी पीड़ी अक्षरा औरे यही तो तेरे खेलने कुदने के दिन है जा ना पेटा खेल के आ अपना ही है हमारा है चलो जाओ ना खेलो अक्षरा बोन इन दा बोस राउंड टू शुरूर अना इस राउंड को तुमें ही जीतना है फुल कॉंसेंट्रेशन के साथ खेलना वर ना हार जाओगे इंपॉसिबल मेरे मैजिक के बारे में पता है ना विजयवड़ा का लड़का है तुम ऐसे क्या देख रहे हो उमारी आखे इन आखों में नशा है इन आखों को कोई भी देखकर इन में दूब जाएगा राइटर साहब बड़े मस्त मूड में लग रहे हैं केम पर ध्यान नहीं है तुम इंद्र धनुष हो यू ब्रेंग कालर टो एफ्रिबादीस लाइफ और ये क्या है वीडियो दिखाई दे रहा है और यो गायव है चुकरो मम्मी तुम एक डिक्ष्णरी हो लाइफ में मीनिंग भर देती हो अच्छा तुम एक अलाम क्लॉक हो सोते हुए दिल को उठा देती हो अच्छा ये सब सच है सच बोलो तुम एक समुंदर की लहर हो जैसे ही नज़्दीक आती हो दूर चली जाती हो तुम घिसे होए टेप रिकॉडर की तरह हो टाइम चाहिए, टाइम चाहिए, टाइम चाहिए इसी एक बात पर रटकी होई हो अब टाइम नहीं चाहिए, बोल देती हूँ रेली? मामी यमी मेरा बच्चा चलो, पापा आपको अभी देता हूँ मीठा खिला के मारे का क्या? क्यूडी पाई अरे शिर्फ एक क्या दे रहा है, और दे न उसे अरे बस बस होगे, इसे खिला ना लेकिन दादी इस तरह सब के सामने अरे पाप्पी देने के लिए कहा है क्या? आज मीठा नहीं खिलाएगा तो सुहागरात की रात को मामी सुहागरात को गज्रा कैसे पहनाएगा? यही बोल रही थी तो जैसे को ऐसा आइडिया देंगे तो मंगलवार का बहाना मैं तो आप्था खिलाने के लिए कह रहे है कि खिलाते ना अनंग चलो कहाँ पापा बताता हूँ रुको जल्दी भी क्या है हाई सर्फ किद्वार्ण वेल्कम तो गोल्ड फेंच वेल्कम तो गोल्ड फेंच वेल्क्यू वाह इधार आओ बीटा यह है बैलकनी अच्छी है ना यह है किच्छन यह है बेड्रूम अच्छा लगा हाँ बहुत अच्छा है यह क्या है आनन तीसरा बैड्रूम उस तरफ आएगा मा और दो कार की पार्किश लिए यह सब क्या है मा ए तू रोक बेटी अक्षरा यह तुम्हारा घर है तुम इसे बद्य गिर्फ समझ लो शादी का तोफा समझ लो तुम्हारी मर्जी यह लो बेटा देखो अक्षरा शादी के बाद कितना भी करो लड़की अपने आपको पराय घर का ही समझती है पर यह तुम्हारा घर है यहां जैसे चाहें वैसे रहो आनंदर तुम एक दूसरे को अच्छे से समझ पाओ इसके लिए स्पेस तो चाहिए न अब यह सब क्यों आंटी बिना सास के बहु खुश रहती है ऐसा कहते है न बेटी इसलिए ऐसी तयारी की होगी मम्मे यह लो से ले लो बेटी लो अक्षरा अक्षरा अपने हाथों की छाप लगा दो हमारे घर की लक्षमी घर आई है इस घर को भी तो पता होना चाहिए जन्नत की खुशियां मलाया तिर दर्ती सोचे तू फिर भी क्या जाने जनम उ जनम की सारे खुशियां कहद तुला दू मैं दिल को तसली जो भी दे दे सब कर जाओ मैं क्या सोच रही अक्षरा उस विजय ने कॉल किया एक बार नहीं सौ बार कॉल किया वैसे यहां क्या चल रहा है मुझे मासी ने सब बता दिया इंगेजमेंट हुए लड़की से उसे क्या बात करनी है देख तू उससे जरा दूरी रहे वो दुबारा तुझे फसाना चाहता है ए मैं तुझे से बात करी हूँ और तू अंदर जा रही है तेरे कन्फूजन से यहां फ्यूज उड़ रहे आनन ने सिर्फ एक बार गलती की और तू उसे इतना बड़ा पनिशमेंट दे रही है एक महिने से तुने उसे इतना परिशान करके रखा है फिर भी वो लड़का हसते हुए तेरे आगे पीछे घूम रहा है तुझे कितना प्यार करता है वो वो मलहम जैसा लड़का है तो क्यूं उसका सर्दत बनी हुई है मैंने अपने पैसरेंट से शादी ने की जिससे शादी की वही मेरा पैसरेंट बना मेरी बात समझ रही है ना तू उस विज़े से बात कर कोई बात नहीं पर जो मैंने कहा उसके बारे में सोचना जरूर बाकी तेरी मर्जी विज़े तुमने कॉल किया था क्या या तुम दिन पर कहां थी वो विज़े अच्छली एनिवे मैं लंडन जा रहा हूँ फिर नेक्स मन्त लोटूंगा एक बात पूछूं अक्षरा क्या डिसाइड के तुमने बस एक बार हाँ बोल दो I will I'll come back to you विज़े अपना डिसीजिजिन मेरी वजह से मत बदलना अक्षरा वैसे भी मैं तो जाही रहा हूँ तुम आहराम से डिसाइड कर लो तुम चाहे जो डिसीजिजिन दो I'll still keep loving you in case you can't make it तुमसे वैसे ही प्यार करता रहूंगा तिल I die, be happy, bye अहां पुष्वा संगीत के लिए साड़ी सो ब्लाॉजस रड़ी होगे आज मैं तुम्हें कुछ और साड़ी अब भिजवा रही हूं थोड़ा जल्दी तयार कर देना ना प्लीज अरे नहीं अभी तक सिलक्ट नहीं क्या सिलक्ट करती तुम्हें भिजवा दूंगी ओके थैंक यू अक्षरा क्या डिसाइड किया तुने अक्षरा क्या डिसाइड किया तुने वही डिसाइड नहीं कर पा रही हूं कबसे यही सोच रही हूं तो जल्दी डिसाइड कर ले ना उसे लेस और इंब्रोइडरी डिजाइन करने के लिए टाइम लग जाएगा ना म से साड़ियों के बारे में नहीं अपनी लाइफ के बारे में सोच रही हूँ जादा चीलने से फैंसल भी खत्म हो जाती है अक्षरा तो बहुत जादा सोच रही है ऐसी अगर सोचती रहेगी ना तो मेरी तरह सिंगल रह जाएगी तुभी उसमें गलत क्या है लड़की हूँ कंपल सरह है शादी करना मैंने आपको तो कभी दुखी होते नहीं देख़ा ना शुच्छ नेग यह किी नहीं की है चाहिता है? बती के रहनें से भारोसा मिलता है और बच्चों से मिलते है खुशी I think that is life I missed it please you don't miss it Anand के मम्मी का फोन आ रहा है answer कर पर क्या टेंशन है बात तो कर हलो हलो अक्षरा बिजी हो क्या बेटा डिस्टब तो नहीं किया अरे नहीं आँटी बोलिए कुछ नहीं अक्षरा शादी नज़्दीक आ रही है न अभी तक मंगल सूत्र नहीं खरीदा हमने कल हैदराबाद जा रहे है वहीं सब मंगल सूत्र ले ले लेंगे तुम भी हमारे साथ चलती हलो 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 कट कया क्या हलो नहीं आँटी सुनाई दे रहा है मुझे अच्छा बेटा कल मंगल सूत्र खरीदने के लिए हैदराबाद जा रहे है मंगल सूत्र अपनी पसंद का ले लो ठीक है नवीटा अक्षरा ओके बेटा ओके ओके अक्षरा तो फोन रखूँ क्या हुआ मंगल सूत्र खरीदने के लिए आ रहे हैं मंगल सूत्र खरीदना तो कितनी बड़ी बात होती है न यह लोग सब कुछ अपने ही हिसाब से करे जा रहे हैं अक्षरा तू नहीं जाएगी बोल दे रोज रोज दुखी होने से अच्छा है एक बार बिना डरे सब को दुखी करते अटलिस्ट यू वेल भी हैपी ये कैसा है? नौट ओके, कुछ और ट्राइ करो मुझे वो दिखा ना? थेंक यू वाव, बहुत सारे डिजाइन्स हैं इन में से कोई ट्राइ करो अच्छा लगे तो सिलेक्ट कर लेना आपको कौन सा पसंद आया आँटी? सारे डिजाइन्स अच्छे हैं तुमेही डिसाइड करना होगा आँटी मुझे इन सब के बारे में कुछ भी नहीं पता सिर्फ तुमेही नहीं मिटा आजकल की किसी भी लड़की को इनके बारे में नहीं पता जब इसकी कीमत समझ जाओगी तो इसे गले में नहीं अपने दिल में रखोगी आँटी यहाँ आईए यह नेकलिस देखिया है हाँ बस आई तुम सिलेक कर लेना यह कैसा आंटी बहुत सुन्दर है यह तो में आए यहाँ दिल थोड़ा भारी हो गया होगा ना मंगल सुत्र का पावर ही ऐसा है फॉर्मिला आफ गुड्नेस बहुत ध्यांक्स एक्ष्रा मुझे लगा तुम नहीं आओगी घलत साबित होकर अच्छा लगा I'm so happy मैंने अभी तक डिसिजिजन नहीं लिया है आनट तो आई क्यों हूँ मैं आउन्टी को मना नहीं कर पाई आनव अक्ष्रा तुम क्या कर रही हो जानती भी हूँ तुम शादी नहीं करना चाहती फिर भी मंगल सुत्र चुन रही यह उक्ष्रा कि बहुत बड़ी गल्ती कर रही हो अक्ष्रा आज कल के बच्चे को तो नहीं शरम है और नहीं डर मापके बारे में तो सोचती भी नहीं है सोचेंगी भी क्यों माप आपके प्याने इने बिगाड़ चु दिया है अगर लड़का पसंद नहीं है तो रात पर पार्टी के लिए क्लाब में क्यों जाते हैं हमने कहा है क्या जाने को अब शादी की तैयारों के लिए पैसे खर्च करके शौपिंग करते हैं सोना और जे अगर लड़की को लड़का अच्छा नहीं लगा तो कोई कर सकता है कोई कुछ नहीं कर सकता देखो मुझसे तो ऐसी बाते करो ही मत तुम लोग ऐसी बाते करते हो तब е partly तो पली मत पसंद नहीं था तो पहले ही बोल दήती वेवकुब बनाकर इतने लोगों को परशान करन आपको कैसे पता जला कैसे पता जलेगा हां लड़के वला ने फोन किया तो पता जला शरम के मारे मेरे नज़रे जुग गई भावी बोलते भी क्या शादी से ये गड़े पहले मुझे बोलती है यह शादी पसंद नहीं ऐसी बात कहने से पहले किसी के आगे पीछे सोँचते नहीं है क्या यह लोग आप किसके बारे में बात कर रहे हैं और किसके बारे में अक्षयरा शादी में तिरूप होते गए थे न मौह उस लग्टीने यह साम ना टक करके सब के ना कटवा दी वैसे भी उस लड़की को हम क्या बोलें उसको लाट प्यार से पालने वाले उसके माबाब बोलेंगे ना आज तक हम भगवान से यही मांगते थे कि हमारी बेटी किसी के प्यार में न पड़े और अब जिस लड़के से हमारी बेटी प्यार करती है उसी लड़के से उसके शादी हो यहीं मागना पड़ रहा है हुआ है है अलो तैंक यो अब क्या है ले ली ना एक बार अक्षरा को बुला के बात कर लेते हैं किस बारे में अरे वही जी बाहर जो बाते हो रही थी उन्हें सुनकर मुझे बहुत टर लग रहा है आपको विजय और अक्षरा के बारे में पता है ना, वो दुनों फिर से साथ में काम कर रहे हैं आजकल खुज भी हो सकता है जी, एक बार उसे बुला कर पूछ लीजे ना हमने जो फ्रीडम दी है ना, हमारे पूछने पर बताने के लिए नहीं अगर कोई बात हुई है तो हमारे बिना पूछे ही वो आकर हमें बताएगी इसलिए, समझ गए? ऐसी बात नहीं है जी, शादी बहुत बड़ी चीज है ना, शायद इसलिए हमसे बात करने से डर रही हो मैंने उसके चेहरे पे अजीब सी बेचानी देखिये, मेरा तो दिल बैठा जा रहा है वो मेरी बेटी है, अगर कुछ बात होती तो वो आकर हमें ज़रूर बताती वैसे भी हमारी अक्षरा हमारा सर जुखने नहीं देगी, मुझे अपनी बेटी पर पूरा भरोसा है अरे आनन्द, तुम यहां अकेले क्यों खड़े हो? कुछ नहीं पापा देख, मैं जो पूछ रहा हूँ, सच-सच बताना, सिक्सर मारा है नहीं, मारा की नहीं? मैंने तो शॉट खेल लिया पापा, बॉल तो हवा में है, बाउंडरी के बाहर गिरा तो सिक्स, अंदर गिरा तो कैच सिक्स मारा तो है पी, कैच मारा तो बीपी? बीपी, बी पॉजिटिव पापा ए तु धोनी के जैसा कूल कैसे हो सकता है? अगर मैच जीतना है तो वैसे ही रहना होगा ना ये तो प्रेशक गोकर के जैसा है, अंदर उबल रहोगा और बाहर सीटी बजा रहा है, पक्या रहा है नमस्का भाई साब नमस्ते जी, नमस्ते नमस्ते अगर में तकलिफ तो नहीं हुई ये देखो, ये है ना ये देखो, सुन्दर है ना ये देखो ना भाभी, इतनी सारे जेबर देखके ना मुझे तो मेरी शादी की याद आ रही है अरे तो भी आँ तुम्हे लाता है? हाँ, साडियों में कुछ जादा इंट्रेस्ट है आपका गूद मॉनिंग गूद मॉनिंग आँटी अटी, गूद मॉनिंग अंकल, मॉनिंग और आँटी, तैयारिया कैसी है? बहुत सुन्दर है मीटा पूरा घर मंडब जैसा सुन्दर लग रहा है वैसे आनन्द, यह मेरा भाई दामोदर विजयवाड़ा में रहता है दामोदर जी, आप ही है ना अक्षरा आपकी बारे में बहुत बात करती है आनन्द, तुमारे बारे में भी बहुत सुना है गाने शाइरी और कविता बहुत अच्छी लिखते है तो क्या, हमें कुछ सुनने को मिलेगा अरे, नहीं, नहीं, मैं शाइरी के मूड में नहीं हूँ, अंकल मेरा कॉंसेंट्रेशन तो, अक्षरा पर है आनन्द, अब तुम हमारे बीच आही गए हो तो, एक कविता सुना दो ओके, इस बार, इस टाइम फ़र चेंज, कविता हैं, आप सब लोग सुनाएंगे और अमें तो कुछ नहीं आता कमान, लेट्स डू इट, ओके, ठीक है इसमें आप सब का नाम है, इसमें जिसका नाम आएगा, उसे कविता बोलनी पड़ेगी टॉपिक मैं दूँगा, हाँ, वो, लवीना, अरे मैं ही पहले क्यों बोलू, अच्छा बोलो, ओके, टॉपिक, सुई धागा, सुई धागा, लड़की सुई जैसी, मर्द है धागे जैसा, बिना धागे के सुई क्या करेगी, जगे जगे चुपती रहेगी, जीवन भर मुलय से इंया जगा, थो शर्टका बटन लगाया जा सकता है, जे फूल बन सकता है, फूल से हार सकता है, सूब पर. ठी ज़्यादा बोले थो उसका मू भी सिल सकता है. यह अंकार तापिक पती और पतने पती और पतनी पतनी उसे बते का ब्यकieben बन कर रहें चाहिए कर्वर के नहीं बनना चाहिए रूल पती पत्नी घर की लक्षमी होती है उसे नौकरानी की तरह नहीं देखना चाहिए पती वाटसप में फालतू जोक्स फारवर्ड करने वाला नहीं होना चाहिए बलकि पत्नी को कहकर अपनी फीलिंग शेर करने वाला होना चाहिए पती पत्नी को काफी में शुगर की तरह होना चाहिए बाडी में शुगर की तरह नहीं होना चाहिए हांती आप इता लिए नेरजा हां चाहता जगड़ा बारिश में चाहता चाहिए समुंदर में नाव चाहिए प्यार में जगड़े जरूरी है उससे समझने के लिए अच्छा सा दिल चाहिए समझ नहीं पाए तो लाइफ बेकार है अक्षरा है के डारू सोड़ा अनन लचू माचा अक्षरा शर्मावमत यार हम दोनों अलग लग तो नहीं है ना तुम्हारे बदले में मैं बोल दूं क्या क्या नहीं है हां हां बोलो बोलो दारू सोड़ा दारू अगर ग्लास में जाये तो साइलेंट हो जाती है अगर सोड़ा पड़ जाये तो वाइलेंट हो जाएगी हम हमेशा दारू सोड़े के बारे में ही बात करते हैं पर उनको मिलाने वाले ग्लास को कोई नहीं पूछता सही बोलो ग्लास जैसे दारू और सोड़े को मिलाता है वैसे ही शादी एक लड़के और लड़की को मिलाती है शादी का मतलब जिसके साथ जी सकते हैं उसके साथ करना नहीं जिसके बिना हम जी नहीं सकते हैं उससे शादी कहते हैं हजारों आशाएं कई पसंद लागों सोच करोडों खुआईशों से होती है वेडिंग जैसे हमारी हापी वेडिंग आनन बस दो दिन बचे हैं फिर तेरी शादी हो जाएगी जानता हूं मा तुमसे एक बात कहूं बेटा शादी होते ही तुम घर छोड़कर तुरंत मत चले जाना बेटा क्योंकि हमें अक्षरा की आदत हो चुकी है अब शादी के बाद उससे अलग होने का मान ही नहीं हो रहा हमेशा से चाहती थी कि मेरी एक बेटी हो और अब अक्षरा के आने से वो कमी पूरी हो गए मा क्यों मा अक्षरा को लेकर इतना एमोशनल मत हो वो हर दिन एक जैसी नहीं रहती ए ये क्या बोल रहा है हां अक्षरा बहुत अच्छी लड़की है वो मुझे बेहत पसंद है जैसे तू मेरे लिए है वैसे अक्षरा भी है जैसे तेरे बिना दिल नहीं लगता वैसे अक्षरा के बिना भी नहीं लगता शादी के बाद उसे अपने घरवालों को छोड़कर आना पड़ेगा ये सोच कर मुझे चिंता हो रही है तुम कितनी अच्छी यह तुम्हें भी नहीं पता मां मजे आप जैसी मां और उसे आप जैसी सास मिलना बहुत मुश्किल है मां अरे अक्षरा जैसी बहुपाकर कोई भी सास ऐसा ही कहेगी मेरे बेटे का जिन्दकी भर साथ देने वारी लड़की को इतना प्यार करना तो बनता है न भगवान के दया से सब कुछ ठीक चल रहा है अब शादी की सारी रसमें बिना किसी रुकावट के हो जाएं तो अच्छा हुआ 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 है मुझे तुमसे कुछ बात करनी है पर्सनल है इन्हें सब पता है इनके सामने बोल सकते हो ग्रेट सो बोलो मैं क्या बोलूं क्या बोलूं मुझे जवाब चाहिए क्या डिसाइट किया है और दो दिन में हमारी शादी है अरे यहां चल क्या रहा है महंदी लगा रहे हो साड़िया ले रहे हो मंगल सूत्र खरीद रही हो तुम विजेवड़ा क्यों आई फिर आई यू आउट ओफियो माइन तुम्हें इस शादी नहीं करनी न राइट तुमने अलरटी डिसाइट कर लिया है न आनन क्या अनन तुम क्या कर रहे है तुम्हें अंदाजा नहीं है न हमारे दोनों की फैमिलीज इस शादी को लेकर कितना खुश है यह देख रही हो न देखो, शादी का मतलब शॉपिंग करना, वेडिंग हॉल बुक करना नहीं है, दो फैमिलीज के बीच के इमोशन्स हैं, अगर उन्हें पता लगा कि तुम तयार नहीं हो, जानती हो उन सब क्या होगा एक मिड़ रुको, ये हमारी लाइफ है, हमारे पेरेंस की लाइफ नहीं है, हमारी प्रॉब्लम्स को हमें ही सॉल्फ करना होगा अपकुस, तुम्हें ये शादी नहीं करनी तो साफ ना बोल दो, बीच में ये हाइडन सी किसलिए, समझ रही हो या नहीं देखो कैसे चिलना रहे हो, अबसे पहले तुम कभी ऐसे नहीं थे, रियल परस्नालिटी अब बहार आ रही है आई नो, इनसान सिचुेशन के हसाब से बदलता है, एक बार हम किसी से प्यार करते हैं, किसी सिचुेशन में हम उनके लिए जीना चाहते हैं, तो किसी सिचुेशन में मरना चाहते हैं वे keep changing कि वैसे इंसान क्या सॉल्ट या शुगर है जो हमेशा एक ही टेस्ट कर रहता है हां अगर तुम यह नहीं समझी तो यह तुम्हारी गलती है तुम्हारी मेरे पैरें सफर करें यह नहीं चलेगा अग्षरा तेखो कल जब हमारी शादी हो रही होगी मुझे शादी पसंद नही मैंने डिसाइड ही नहीं किया यही करोगी न आनन एक बार मेरी पोजिशन में आकर तो सोचो एक लड़की अपने घरवालों को छोड़कर पराय घर में कैसे रह सकती है सोच कर देखो चुप करो इस पूरे दुनिया में क्या तुम अकेली शादी कर रही हो बोलो हां क्या लग मेरी है अगर तुम्हें कुछ हो गया तुम्हारे पेरेंस को मैं आंसरेबल हूँ पूरी सोसाइटी क्वेस्चन उठाएगी हम पर हमें क्या पता कैसी लड़की हमारे घर आने वाली है हमारी फैमिली के साथ अरजस्ट होगी यह नहीं हम जैसी रहेगी कि नहीं अच्छी हो तुम बस अपने बारे में सोच रही हो एक बार मेरे बारे में आखे बंद करके सोचो तब तुम्हें समझाएगा इस दिल में कितना दर्द हो रहा है ठीए है कोई नहीं तुम्हारे पेरणसे मैं बात करूँ कि तुम्हें शादी नहीं करनी अरे क्या डरा रहे हो क्या या प्रेशराइस कर रहे हो मुझे प्रेशराइस नहीं कर रहा हैं थोपहім प्ले दश्ट की दू हु on and if you don't wanna play this game, you can leave leave right now ओके, इसाहिद तो करे लिया तुमने, तुम अपने पेरेंट्स से बात कर लो, मैं अपने पेरेंट्स को बता दूगा कि, कि ये शादी नहीं होगी अक्षरा इसकी गलती के लिए मैं माफी मांगता हूँ बेटा अरे नहीं नहीं अंकल, आप क्यों सौरी बोल रहे हो, आपकी इसमें कोई गलती नहीं है, आप सौरी मत बोलिए हमारी गलती नहीं होगी, पर हमारे बेटी ने गलती की है न नहीं आउंटी, आक्षली उसकी गलती भी नहीं है, उसने कहा था, नहीं करते शादी, यहीं रोक देते है गलती मेरी भी है, उसके मना करने के बाद भी, मैं थोड़ा ओवर कॉन्फिरेंट हो गया, कि जो भी हो मैं उसे अपना बना लूँगा, सब कुछ सेट हो जाएगा, लेकिन जैसा मैंने सोचा वैसा हुआ नहीं सुनिये जी, आप कुछ बोलते क्यों नहीं, अब मैं किस मुसे बोलूँ, जब अपने लोग जिन्दगी से दूर हो जाते हैं, तो उस फीलिंग को आखिर कितने लोग हैं जो समझ पाते हैं, इस अकेले के अलावा आप ये क्या बोल रहे हैं, सब उसकी मर्दी है, सब उसी के हिसाब से होगा, और हम क्यों, आखिर हम उसकी सारी बाते क्यों मारें यो मतलब मेरे घर के लोग, मेरे समाज के लोग क्या समझेंगे, ये मेरे लिलिंपॉर्टेंट नहीं है मेरी बेटी क्या चाहती है वो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है अनंद उसने जो फैसला किया है वो गलत है यह सही मुझे नहीं पता पर मैं उसे अकेला नहीं छोड़ सकता वो अपने लिए चाहे जो भी फैसला ले वो फैसला मेरे लिए आखरी होगा अगर वो गलत भी है तो भी मैं उसे ही सपोर्ट करूँगा पर तुम्हारी तरफ से मैं एक रिस्पॉंसिबिलिटी लेता हूँ बेटा तुम्हारे घर आकर तुम्हारे घरवालों से माफी मांग लूँगा नहीं अंकल, आप मेरे घर मत आना मैं अपने पेरेंट्स को कन्विंस कर लूँगा उन्हें जो बताना चाहिए मैं खुद बता दूँगा आप जल्दी यहां से हाइदरबाद चले जाए अंकल प्लीज क्योंकि ये बात पता चलने के बाद कोई भी आप पर उंगली नहीं उठाना चाहिए अंकल ऐसा हुआ तो बहुत बुरा लगेगा बहुत दुख होगा आप सभी बहुत अच्छे हैं अंकल प्लीज चले जाए अंकल प्लीज अंकल प्लीज आप बड़े हैं क्या आपको पता है फ्यूचर में हमारी एक लड़की फ्यूचर में अगर मुझे बेटी पैदा हुए और वो भी ऐसा ही डिसिजन लिती यकीन माने अंकल मैं उसे ही सपोर्ट करता हूँ आपने सही कह शादी से ज्यादा जिन्दगी इंपोर्टन्ट है पर एक रिक्वेस्ट है अंकल मेरे यहां से जाने के बाद अक्षरा को कुछ मत कहना प्लीज अंकल हमें हैदराबाद के लिए निकलना होगा हमेजरी के बाद मैं और अक्षरा एक मिनिट आनन तुम क्यों आई हो एक मिनिट में बात कर सकती हूं क्या मेरी बात मानो यहां से चली जाओ बस एक मिनिट आनन आपसे आनन ने बता ही दियाओगा कि यह शादी नहीं हो रही है हमारे है। निखलने से पहले आप सभी से बात करनी थी मुझे मुझे ठीक से याद नहीं है हमारी इंगीजमेंट की बात से मैंने जिस आनन से प्यार किया लगा ये वो नहीं है ऐसा लगा वो बिल्कुल बदल गया है मुझे एक स्रेच पर बहुत डर लगने लगा कल शादी के बाद ही और जादा बदल गया तो मेरा क्या होगा मैं सूचने लगी इसी लिए इस शादी से विड्रॉ करना चाहती थी हलिते हो गये क्योंकि लाइफ में जब हम कुछ बुरा एक्सपीरिंस करते हैं तो उसके बाद बहुत ज्यादा समहल का रहने लगते हैं उसी टाइम हमारा कन्फूशन शुरू हो जाता है और कन्फूशन के वज़े से इनसेक्योरिटी होती है मेरे साथ भी वही हुआ दादी आपको पता है आपका पोता एक होपलिस फेलो है अपने आपको बहुत बड़ा हीरो समझता है वो गलती के बाद लोगों को माफ करने की बात करता है दूसरे लोग गलती करके बड़े अराम से वेट करते रहते हैं कूल रहते हैं, काम रहते हैं वो लोग मुझ जैसी indecisive confusion वाली लड़की को भी chance दिया इसने बहुत patience के साथ वेट किया उस वक्त मैंने क्या किया पता है दादी मैं इसकी सिर्फ गलतियों के बारे में ही सोचती रही हमेशा और वो मेरे बारे में, मेरे parents के बारे में हमारे होने वाले बच्चों के बारे में सोचता रहा वो बहुत positive है कलानन ने मुझसे एक बात कही एक बार मेरी position में रहकर सोचो अक्षरा मैंने सोचा उसके बाद एक मिनट भी नहीं रह पाई मुझे खुद पर बहुत गुस्सा आया एक पिता अपनी बेटी को हमीशा सपोर्ट करता है वो जायस भी है पर वो क्यों मुझे सपोर्ट करता रहा क्यों मुझे चांस पे चांस देता रहा मेरे इतने टॉर्चर करने के बाद भी वो क्यों सहता रहा यहां तक कि कल भी मेरे गलती होने के बाद भी वो क्यूं मेरे पापा के सामने मुझे सपोर्ट कर रहा था इतना अच्छा लड़का मुझे दुबारक कैसे मिलेगा अगर मेरी गलती भी होती है तो मुझे छोड़कर तो नहीं जाओगे न तुम मुझे अपने दिल में रखकर समालोगे बहुत हटophone किया न तुम्हें तुमने बहुत पहले मुझे से कहा था दोनों के बीच प्यार स्चुरू होने के बाद, उनके बीच कितने भी जगरे हो जाए हुने भूल जाना चाहिए हमारे बीच भी जगरे होए है क्या तुम उने भूल सकते हो आनन प्लीज मुझे माफ करोगे न मैं तुम्हारी जितनी बड़ी राइटर तो नहीं हूँ पर मुझे जो ठीक लगेगा वो मैं बोलूँगी चिडियों के चहकने से आवाजे जरूर आ सकती है पर हमारी बीच का ये सन्नाटा संगीत है मैं बात हो सकती हूँ आनन पर तुम एक सुन्दर सा गीत हो मैं एक सपना हो सकती हूँ पर तुम आखों के सामने दिखाई देने वाला सच हो सही कहा था मैं अटकीवी टेप रिकॉर्डर ही हूँ हमेशा I love you, I love you, I love you ही पूलती रहोंगी Will you marry me आनन कि Çुम एक सामस्थ झार है कि अच्छब है कि यार्ण मारत्रों गजक स्टेश यार्ण मारत्रों